मजबर विराजमान उत्तर प्रदेश के उर्जावान यशस्वी मुख्यमंत्री स्रिमान योगी आदित्यनाजी प्रदेश भारतिय जनता पार्टी के द्यक्ष और संसद में मेरे साथी स्रिमान महेंद्र पांडे जी और विशाल संग्या में पदारे हुए काशी के मेरे युवा साथियों काशी के आप सभी भाईबंदु भगिनी को मेरा प्रणामबा हमरे काशी के लोगन हमें एतना प्यार देलन सच में मन रदे गदगद हो जाला आप लोगन के बिटा है समय निकल बार बार काशी आवे का मन करला भाईव और बहनों हर हर महादे मेरे लिए इस सवभागे की बात है देश के लिए समर्पित एक और वर्ष की शुरुआत मैं बाबा विश्वनात और मा गंगा के शूब आशिश से कर रहा हूँ आप सभी का यस ने ये आशिरवाद मुझे हर पल प्रेरित करता और सभी देश वाश्यों की सेवा के संकल्प को और मजबूत करता है सात्यों इसी सेवा भाव को आगे बढ़ानेते हुए आज यहां साड़े पांच सो करोड रुपिय से जादा रकम के प्रोजेश का या तो लोकारपन हुआ है या फिर सिलान्यास हुआ है विकास के एकारिय बनारश शहर ही नहीं बल्कि आस पास के गाउं से भी जुड़े है इनमें बिजली पानी जैसी मुलभूत आवश्चक्ताओं से जुड़ी परियोजनाय तो है ही साथ में किसानों, बुनकरों और सिल्फकारों को नए आवसरों से जोडने वाले प्रोजेक्ट भी शामिल है इतना ही नहीं बनाराज हिंदु विश्विद्धाले को 21 सदी का महत्वपूर्ण नौलेज सेंटर बनाने के लिए भी कई प्रोजेक्ट की शुरुवात की गई है इन परियोजनाओं के लिए मैं बनारस के लोगों को बहुत बहुत बढ़ाई देता हूँ शुपकामनाई देता हूँ साथ क्यों मैं जब भी आपके बीच आता हूँ तो एक बात जरूर याद दिलाता हूँ हम काशिवें जो भी बजलाव लाने का प्रयास कर रहे हैं वो उसकी परंपराओं को संजोते हुए उसकी परंड़ानिक्ता को बचाते हुए किया जा रहा है अनंतकाल से जो इस सहर की पहचान रही है उसे सुरक्षित करते हुए इस सहर में आदुनेक व्यवस्ताओं का समावेश किया जा रहा है चार सबाचार वर्ष पहले जब काशी वासी बदलाव के इस संकल्प को लेकर निकले थे तब और आज में अंतर स्पस्ट दिखाई देता है दिखता है ना अंतर दिखता है कि नहीं दिखता है बदलाव नजर आ रहा है धर्ती पे परिवर्तन दिख रहा है दन्यवाद वर्ना आप तो उस विवस्ता के गबा रहे हैं जब हमारी काशी को भोले के भरो से अपने हाल पर छोड़ दिया गया था आज मुझे अव्यवस्ताओं को देखकर यहां आने वाले हर व्यक्ति का मन उदास हो जाता था बिजली के तारों के जाल उसी की तरह यह शहर भी अपनी अव्यवस्ताओं में उल्जा हुआ था और इसलिए मैंने ठाना था कि काशी की चवत तरफा आव्यवस्ता को चवत तरफा विकास में बदलना है आज काशी में हर दिशा में परिवर्तन हो रहा है मुझे आद है साउसद बनने से पहले भी जब मैं यहां आता था तो शहर भर में बिजली के लटकते तारों को देखकर हमेशा सोचता था कि आखिर कब बनारस को इससे मुक्ति विलेगी आज देखिये शहर के एक बड़े हिस्से से लटकते हुए तार गायब हो गए है बाकी जगहों पर भी इन तारों को जमीन के भीतर बिछाने का काम तेजी से जारी है आज बिजली करण से जुड़े जिन पांच बड़े प्रोजेक्स का लोकारपड किया गया है उनमें पुरानी काशी को बिजली के लटकते तारों से मुक्ती का भी काम उसमें शामील है इन सभी प्रोजेक्स से बारा नसी शहर के अलावा आस पास के अने गाउं को परियापत बिजली देने का लक्ष को और बल मिलने वाला है इसके अलावा आज एक और विद्यूत उपकेंदर का सिला न्याद भी किया गया है जब यह तयार हो जाएगा तो आज पास के बहुत बड़े खेत्र को कम वॉल्टेज की समस्या से छुटकारा मिलेगा साथियों बारा नसी को पूर्वी भारत के गेटवे के तौर पर विक्सित करने का बर्सक प्रयास हो रहा है और इसलिए सरकार की प्रात्विक्ता बारा नसी को वर्ल्ड क्लास इनफास तक्तर से जोड़ने की है 21 सदी की आवश्यक्ता के अनूर्पूप ट्रांस्पोर्ट हो मेडिकल सुविदाय हो सिख्षा सुविदाय हो सभी का विकास किया जा रहा है आज काशी LED की रोशनी से जगमगा रही है शहर की शड़कों उस पर रात में भी मा गंगा का प्रबासा दिखता है LED बल्प से रोशनी तो हुई है आप लोगों के बिजली के बील में भी बहुत कमी आई है बारणसी नगर नगर निगम ने LED बल्प लगने के बाद करोडो करोडो रुपयों की बचत की है साथियों चार वर्स पहले जो काशी आया था वो जब आज काशी को देखता है तो उसे नई सडकों का विस्तार होता हुआ दिखता है बर्सों से बनारस में रिंग रोड की चर्चा हो रही थी लेकिन इसका काम फाइलों में दबा हुआ था 2014 में सरकार बनने के बाद काशी में रिंग रोड की फाइल को फिर से निकाला गया लेकिन यूपी में पहले की सरकार ने इस प्रोजेक्ट में गती नहीं आने दी उनको चिंता हो रही थी कहीं ये काम हो गया तो मोदी का जैजेकार हो जाएगा अर इसलिए दबा करके बैटे थे लेकिन जैसे ही आप सबने योगी जी की सरकार बनाई सरकार बनने के बाद अब ये काम बहुत तेजी से पुरा किया जा रहा है हर हुआ से गाजीपूर तक चार लेन सडक का काम लगबग पुरा होने कोई है हर हुआ से राजा तलाब और चंदोली तक एक नए सरकीट को तयार करने पर तेजी से काम चल रहा है इस रास्ते में गंगा पर एक पूल भी बनाये जाएगा जिससे बनारस में आने वाले बड़े ट्रकों की संख्या कम हो जाएगी साथियों काशी रिंग रोड के निर्माण से सिर्फ काशी नहीं आस पास के अनेक जिलों को भी लाब होने वाला है बिहार, नेपाल, जारखन, मद्दप्रदेश वहाँ जाने के लिए यहाँ से निकल रही सडकों का बहुत ही महत्व है यही कारण है कि वारण असी शहर के भीतर और वारण असी को दूसरे राज्यों से जोडने वाली सडकों को चोड़ा किया जा रहा है, उनको विस्तार दिया जा रहा है वारण असी हन्मना यानि नेशनल हाइवेन नमबर सेवन वारण असी सुल्तानपूर मार्ग, वारण असी गोरगपूर सेक्षन वारण सी हंडिया सडक संपर्ग भी हजारों करोड रुपिये खर्च किये जा रहे है भाईजों और बैनों, बानारस के भीतर भी हजारों करोड रुपिये की अनेख सडक परियोजनाएं चल रही है महमुर गंज से मडवाडी आने जाने वालों को पहले कितनी दिक्कत होती थी स्कूल आने जाने वाले बच्चों का किस प्रकार मुश्किले जेली पड़ती थी ये भी आपको याद कराने की जरूत नहीं है बर्सों के इंतिजार के बाद मडवाडी फ्लाइ ओवर का काम भी पूरा हो चुका है वही गंगा नदी पर बले सामने गाट पुल के पूरा होने से राम नगर आना जाना और आसान हुआ है सहर का अधूरा पूल जितना पुराना था उतनी ही पुरानी उसे चौड़ा करने की मांग थी कई दिशकों से अधुरा पूल को चौड़ा पूल करने का काम अटका हुआ था इस काम को भी पूरा किया गया है इसके अलावा बोजुबीर सिंधोरा मार को चौड़ा करने का काम शिवपूर फुलवरिया मार को फोरलें करने का काम राजा ताला पुलिस चौकी से जखिनी तक सड़क के चौड़ी करन का काम हो शहर के अलग-अलग हिस्सों में आज तेजगती से काम चल रहा है आस्ता और परियाटन की दर्श्टी से एहम पंचकोसी मार के विकास का कारे भी तेजगती से चल रहा है बावतपुर से कजहरी मार तक बन रही सड़क पर लगवग साड़े साथ सो करोड रुपिये खर्च किये जा रहे है पहले ये सड़क कितनी संक्री थी इससे आप सभी बली बाती परिचीत है कुछी मिनिटों का रास्ता ताय करने में गंटों का समय लग जाता था बारी जाम के कारण कई बार फ्लाइट तक ट्रेन तक छुड़ जाती थी जबसे ये सड़क पुरी तरह से तयार हो जाएगी तो इन सभी समस्याओं से मुक्ती मिलना सुनिश्चीत है साथियों बारानसी में हो रहे है विकास के गवाँ यहाँ एरपोर्ट पर आने वाले लोग भी बन रहे हवाई जहाँ से बना रसाने वाले लोगों और टूरिस्टों की संख्या में लगातार बडोत्री हो रही है चार साल पहले जहाँ बाबतपूर एरपोर्ट पर आठ लाख लोग आते जाते थे अब यह आंकड़ा 21 लाख पहुँच गया है स्मार्ट बनारस में स्मार्ट परिवरदान हो इसके लिए ट्रांस्पोर्ट के हर तरीके को आधुनिक बनाने का काम हो रहा है ट्राफिक ववस्ता को इंटिग्रेट किया जा रहा है ताकि किसी एक परिवहन ववस्ता पर बोज न पड़े यहां बन रहा इंटिग्रेटेड कमांड और कंट्रोल सेंटर पूरे शहर के प्रशासन और पबलिक सुविधाओं पर नियंत्रण करने वाला है बनारस और बनारस में तेजी से बन रही मल्टी मोडल टर्मिनल का काम पूरा होने पर यह शहर ट्रांस्पोर्ट और लोजिस्टिक के बड़े हब के तौर पर भी उभरने वाला है इससे सडक, रेल और जल परिवहान तीनोही कनेक्टिविटी बढ़ेगी जिसका बड़ा लाब यहां के वापार और उद्द्यों को मिलने वाला है साथियों, काशी आने जाने वालों का समय बचे, इसके गंगा पर फेरी चलाने की योजना पर काम हो रहा है वारानसी से हल्दिया तक, नेशनल वाटरवेड नंबर एक का काम भी जारी है CNG से गाड़िया चलाने की दिशा में तेज गती से काम हो रहा है भाई और बहनों, सोशल मीडिया पर जब लोगों को खुशी मैं वारानसी कैंट स्टेशन की तस्ट्वीरे पोस्ट करते हुए देखता हूँ तो मेरी प्रसंदता भी दो गुना हो जाती है कैंट स्टेशन हो, मडवाडी हो, या फिर सिटी स्टेशन सभी पर विकास के कारियों को गती दी गई है उन्हें आधुनिक बनाने का काम किया जा रहा है रेल से काशी आने वाले को अब स्टेशन पर ही नई काशी की तस्वीर नजर आती है साथियों इसके अलावा बारानसी को इलावार और छप्रा से जोडने वाले ट्रेक की डबलिंग का काम प्रगती पर है बारानसी से लेकर बलिया तक विद्यूती करण का काम भी पूरा हो चुका है वारानसी इलावा सीटी खंड के दोरी करण और विद्यूती करण का कारिय जारी है इन्फास्टेक्टर के साथ साथ वारानसी की देश के बाकी हिस्सों से रेल कनेक्टिविटी में भी कई गुना बढोत्री हुई है वारानसी से अनेक नई गाड़ियों की शुरुवात पिछले चार साल में की गई है वारानसी से नई दिल्ली बडोद्रा पटना जाने के लिए अलग-अलग महामना एक्सप्रेश वारानसी पटना जन्षताब्दी एक्सप्रेश जैसी आदुरिक शुबईदाओं वाली ट्रेनों ने भी सभी का ध्यान खीचा है हुबली हो मैशूर हो गोहाटी हो देश के अन्य सहरों के साथ वारानसी का रेल संपर्क और मजबुत हुआ है साथियों आज काशी में न सिर्फ आना जाना असान हो रहा है बेलकी शहर के सौंदर्य को भी निखारा गया है हमारे घाट अब गंदगी से नहीं रोशनी से अतित्यों का सतकार करते हैं मा गंगा के जल में अमनाओं के साथ साथ कुरूच की भी सबारी संबव हो पाई है हमारे मंदिर पुजास्थलों तक सुद्धनूओं को पहुँचने में मुश्किल ना हो इसके इंतजाम किये गए हैं परियटन से परिवर्तन का यह अभ्यान निरंतर जारी है भाईजी और बहनों बीते चार वर्सों से कासी की विरासत हमारी दरोहोरों को संजोने का उन्हें सवारने का काम किया जा रहा है मैदागिन सित, ताउन होल वो जगह है जहां गांदी जी ने स्वतंत्रता अंदोलन की अलग जगाई थी हम हेरिटेज भवन का गावरो फिर लोटाने का काम किया गया है ये फिर से अपने मूल स्वरुप में दिखने लगा है बारानसी के बड़े और मुख्य पार्कों का जिर्णो द्वार विकास और सौंदरी करण भी किया गया है सारनाथ में परियटकों के लिए लाइट एंड शाउन्सों की विवस्ता की गई है परियटन को बढ़ावा देने के लिए बुद्धा थिम पार्क, सारंगनाथ तालाप, गुरुदाम मंदीर, मारकेंडे महादेव मंदीर जैसे आस्था से जुड़े अनेक स्थलों का सौंदरी करण भी किया जा चुका है भैरव कुण, सारंगनाथ कुण, लक्ष्मी कुण और दुर्गा कुण की साप सभाई और सौंदरी करण का कार्य पूरा हो चुका है पिछले चार सालों में, दूसरे देशों के अनेक सिर्ष नेताओं का स्वागत, कासी वास्यों ने किया है अदबूत स्वागत किया है जापान के प्रधान मंत्री, सीजो आवे, फ्रांस के राश्पती मैंकरो, जर्मनी के राश्पती फ्रेंक वाल्टर ने कासी के आतित्य को सारी दुनिया में सराहा है, जहां गए उसकी बात की है जपान ने तो कासी के लिए कन्वेंशन सेंटर का भी तोफ़ा दिया है साथियों, बनारस के आतित्य पर अगले वर्ष की शुरुवात में भी दुनिया भर की नजरे होंगी जन्वरी में दुनिया भर में बसे बर्तियों का कॉम यहां काशी में बैटिये भईया आपका प्यार मंजूर है भईया दुनिया भर में बसे बार्तियों का कॉम यहां काशी में लगने वाला है और इसके लिए सरकार अपने स्तर पर काम कर रही है लेकिन आपका सयोग भी आवश्यक होगा एक एक काशी वाशी को इसके लिए आगे आना होगा काशी की गली-गली नुकड चोहराए पर बनारस का रस, बनारस का रंग, बनारस की सांस्कूर्तिक विरासत नजर आनी चाहिए साब सफाई से लेकर आतित्य सत्कार की ऐसी मिसाल हमें बनानी है कि हमारे प्रबासी भारतिय भाई बहन जीवन भर याद रख सके और मैं तो चाहूंगा कि प्रबासी भारतिय दिवस में दुनिया भर के जो लोग जो कर यहां आएंगे वो ऐसा अनुभव करके जाए, ऐसा अनुभव करके जाए कि वो हमेशा के लिए काशी के टूरिजम के अमबेसेडर बन जाएं वो जहां जाए काशी की तारीब करते रहें बाई यूर बैनो स्वच्चता के मामले में भी काशी ने परिवर्तन देखा है आज यहां के घाटों, सडकों और गलियों में स्वच्चता स्थाई बनती जा रही है ना सिर्फ साप सभाई बल्कि कूडे के निस्तारन के भी ठोस उपाय किये गए है कूडे से आदुनिक तक्निक द्वारा खाद बनाने का काम भी किया जा रहा है करसडा में कतरे से खाद बनाने का बहुत बड़ा कारखाना स्थापीत किया गया है हर रोज सैंकडों मेट्रिक टन कूडे का निस्तारन हो रहा है कूडे से कंपोस खाद बनाने का काम हो रहा है कर्षडा में ही वेस्ट्य एनर्जी प्लांट की भी स्थापना की गई है इस प्लांट से बिजली पैदा करने का काम किया जा रहा है इसके अलावा भवनिया, पोक्री, पहाडिया, मंडी और आईडियेच परिशर में बायो फ्यूल बनाने वाले प्लांट स्थापित किये गए है साथियों मा गंगा की सफाई के लिए गंगोत्री से लेकर गंगा सागर तद एक साथ प्रयास चल रहे है सिर्फ साथ सपाई नहीं बलकि इस चहरों की गंदगी गंगा में नागिरे इसके लिए भी प्रबंद किया जा रहा है और इसके लिए अब तक लगबग 21,000 करोड की 200 से अधिक परियोजनाओं को स्विक्रूती दी जा चुकी है मनारस में भी 600 करोड रुपिय से अधिक की परियोजनाओं सिर्फ इस मकसद से सुरू की गई है दिनापूर और रमाना में सीवेट ट्रिट्मेंट प्लांट का निर्मान तेज गती पर है सीवेट प्लांट के साथ साथ उससे जुड़े इन्फास्ट्रेक्टर पर भी काम किया जा रहा है शहर भर में हजारों नए सीवेट चेंबरों के निर्मान के साथ देर सो से अधिक सामुदा एक सोचालयों का निर्मान भी किया जा चुका है सीवर के साथ साथ पेज़ल की व्यवस्ता सुधारने के लिए काम जारी है हजारों घरों में पानी का कनेक्शन और पानी के मिटन लगाने का भी काम तेजगती से आगे बढ़ रहा है साथ यो वारनश्टी शहर ही नहीं बलकि आस पास के गाउं को भी सड़क, बिजली, पानी जैसी सुविदाएं पहुचाई गई है सांसत के रुपें जिन गाउं को विशेश रुप से विक्सित करने का जिम्मा मेरे पास है उनमें से एक नागेपूर गाउं के लिए आज पानी के एक बड़े प्रोजेक का लोकारपण किया गया है नागेपूर हो, जयापूर हो, ककरिया हो, या डोमरी हो सभी गाउं को पूरी तरज, सड़क, बिजली, पानी, जैसी सुविदाओं से जोड़ा जा रहा है खेल कुद के लिए मैदान, स्वारोजगार के केंद्र, खेती, किसानी की बहतर व्यवत्ता और उची स्वास्त सेवाओं जैसे अनेक इंतजाम किये जा रहे है साथियों, आपके सक्रिय सयोग से, कासी, आज पूर्वी भारत के एक हिल्थ, हब के रुप में उभरने लगा है अलग-अलग छेत्रों में बन रहे, नए अस्पताल, आने वाले दिनों में, बारणसी को पूरे पूर्वी भारत का बड़ा मेडिकल सेंटर बनाने जा रहे हैं, बी एच्चू में बना आधुनिक ट्रॉमा सेंटर, हजारों लोगों के जीमन को बचाने का काम कर रहा है बनारस में बन रहे, नए कैंसर होस्पिटल, सुपर स्पेशालिटी एस्पताल लोगों को इलाज की आधुनिक सुविदाएं देने में बड़ी भूमी का निभाने वाले है हाली में बी एच्चू ने एम्स के साथ एक बॉल्ल क्लास हेल्थ इंस्टिटूट बनाने के लिए भी समझोता किया है साथियों आज बी एच्चू में रीजिनल इंस्टिटूट अप आप्थेमालोजी एन एक शेत्रिय नेत्र संस्तान का भी सिलान्यास किया गया है चोवन वर्थ पहले लाल बादूर सास्त्री जी ने यहां नेत्र विभाग का उद्गाटन किया था इसको रीजिनल सेंटर के रुपे विस्तार देने का आउसर आज मुझे प्राप्त हुआ है जब यह सुविधा बनकर तयार हो जाएगी तो पुर्वी उत्तर प्रदेश, बिहार, चत्तिसगाट, मद्द प्रदेश, जारखन और नेपाल तक के करोड़ों लोगों को इसका लाब मिलेगा इतना ही नहीं, बलकि काशी वासियों को अब आँखों की गंबीर बिमारी के इलाज के लिए बड़े बड़े शहरों में नहीं जाना पड़ेगा इससे मोत्या मिंदु से लेकर के आखों की गंबीर से गंबी बिमारियों में होने वाले इलाज पर खर्च भी बहुत कम हो जाएगा इतना ही नहीं ये संस्थान अब उचस्तर के आखों के डॉक्टर भी तैयार करेगा और रिसर्च में भी गुणबत्ता निश्चित सुनिश्चित करेगा साथियों बनारस में नए अस्पतालों का निर्मार तो हो ही रहा पहले से जो अस्पताल मौजूद थे उनकी भी सूधली गई है पांडेपुर में 150 करोड की लागत से ESI होस्पिटल का अधुने करण किया गया है इसके अलावा बनारस में पहले से काम कर रहे हैं अस्पताल में बड़ों की संख्या बढ़ाई जा रही है निजी खेत्र को भी यहां अस्पताल खोलने के लिए प्रोचसाइद किया जा रहा है इसके अतिरिक ब्लॉक और तहसिल स्तर पर भी अनेक स्वास्त केंद्रों और अस्पतालों का निर्मान किया जा रहा है साथियों यूपी में बाजपा की योगी जी की सरकार मंडे के बाद इन सभी कार्यों में अबुद्पुर्वत्ती जी आई है मैं योगी जी और उनकी पूरी टीम को आईशमान भारत इससे जुड़ने के लिए भी बढ़ाई देता हूँ देश के 50 करोड गरीब भाई बहनों को 5 लाख रुपिय तक का मुप्त इलाज सुनिश्चित करने वाली इस योजना का ट्रायल यूपी समेत देश के इनेक हिस्सों में चल रहा है 23 सितंबर से इस योजना को देश भर में लागू किया जाएगा भाई और बहनों स्वास्त के साथ ही सिक्षा व्यवस्ता को मजबूत करने का सरकार ने बल दिया है ये मालविया जी की और उनी का सपना था कि एकी परिश्ण में प्राचिन विद्याओं के साथ साथ आधुनिक्ता की पड़ाई हो उनके इसी सपने यानी हमारे बिये चू को विस्तार देने के लिए आज अनेक सेंट्रस का लोकारपन हुआ है बेद के ज्यानक से लेकर 21 सदी के विज्ञान और वविश्य की टेक्नोलोजी के समाधान देने वाले आयाम आज यहां जोड़े गए हैं बेद से लेकर के वर्तमान तक को जोड़ा गया है आज यहां एक तरफ वैदिक विज्ञान केंद्र का स्यला न्यास हुआ है तो दूसरी तरफ अटल इंक्यूबेशन सेंटर की भी शुरुवात हुई है युवाज सांथियों हम सभी को जितना अपनी पुरालतन संस्कृति और सभ्यता पर गर्व है उतना ही वविश्य की तकनीक के प्रती हमारा आकर्शन है असी करोड से अधिक युवाओं की शक्ती से भड़ा ये देश तेजी से बदलते टेक्नोलोजिकल लेंड्सकेप में अपनी छाप छोड़ रहा है भविश्य की तकडीक के साथ भारत के इसी कदम ताल से ताल मिलाते हुए बियेचू में अटल इंक्यूबेशन सेंटर की शुरुवात की गई है बिये चुका ये इंक्युवेशन सेंटर आने वाले समय में यहां स्टार्ट अप के लिए नई उर्जा देने का काम करेगा मुझे जानकारी दी गई है कि देज भर से करीब 80 स्टार्ट अप के आवधन इससे जुनने के लिए आ चुके हैं और 20 स्टार्ट अप और लेड़ी यहां जीर चुके हैं इस सेंटर के लिए मैं बनारस के युवाओं और विशेशत तोर पर जो इस प्रकार का साहस रखते हैं सोच रखते हैं उनको मैं बधाई देता हूँ साथियों किसानों और ग्रामिन अर्थववस्ता को गती देने का काम भी बीते चार वर्सों से तेज हुआ है राजा थालाब में बने पैरिशेबल कारगो केंदर का जुलाई में ही लोकारपन किया गया है ये कारगो सेंटर वारा नसी और आजपास के किसानों की फसलों को नकेवल खराब होने से बचा रहा है बल्कि आए बढ़ाने और वेल्यू एडिशन में भी मदद कर रहा है यहां ना सिर्फ आलू टमाटर समेट दूसरे फल सब्जियों के स्टोडेज की सुविदा यहां है बल्कि रेलिवे स्टेशन में भी यह सटा हुआ है इससे फल सब्जियों को दूसरे सहरों तक बेजने में आसानी रहती है इस कारगो सेंटर के अलावा अब इंटरनेस्टनल राइस लिसर सेंटर भी का काम करीब करीब समाप्ति पर है यानि बविश में कासी धान की उन्नत किस्मों के स्टोध में भी अग्रीन भुमी का निभाने वाला है वारन सीकी किसान भाई बहनों को खेती के अतिरिक्त दूसरे व्यवसाइं से भी आए हो सके इसकी भी ववसता जारी है किसान भाई और बहनों को खेती के साथ-साथ पशुपालन और मदुमख्य पालन के लिए भी प्रोचसान दिया जा रहा है थोड़ी देर पहले किसानों यहां मद्दू मख्यों से भड़े बॉक्स आज यहां दिये गए यहां तो सिर्फ तस्वीर दी गई लेकिन उनको दे दिये गए उसके पीछे भी यही मकसद है मद्दू मख्यों ना सिर्फ हमारी उपज बढ़ाने को बड़ोधरी करती है बलकि शहद के रुप में अतिरिक्त आयका भी स्रोथ है आपको यह जानकर खुशी होगी कि आज देश रेकॉर्ड मात्रा में अनाज पैदा करने के साथ साथ रिकॉर्ड मात्रा में शहद भी पैदा कर रहा है भाईयों और बहनों बनारस और पुर्वी भारत बुनकरों, शिल्पकारों, मिट्टी को सोनाने बनाने वाले कलाकारों की दर्ती है बारानसी के हद करगा और हस्त सिल्पु द्योग को तक्नीकी सहायता देने और कारीगरों को नए बाजारों से जोडने के लिए ट्रेड फैसिलिटेशन सेंटर का निर्मान किया गया है इसके अलाबा बुनकरों को अच्छे उत्पादन की सुविदा के लिए नव स्तानों पर कॉमन फैसिलिटेशन सेंटर भी बनाये गए है अब बुनकर भाई बेहनों को वाद मसीन दी जा रही है इससे बुनकरों का काम और आसान हो जाएगा बुनकरी नहीं मिट्टी के बंसन और मिट्टी से कलाकृतिया बनाने वाले भाई बेहनों को भी तक्रिक की ताकत दी जा रही है आज यहां इस कारकम में कई भाई बेहनों को इलेक्ट्रिक चाग दिये गए है इसके अलाबा मिट्टी गुंतने और सुखाने की आदुनिक मशीने उन्हें दी जा रही है इससे जहां आपके स्रम की बचत होगी वहीं कम समय में अच्छी क्वालिटी के बरतन या फिर सजावटी सामान बनाए जा सकेंगे साथियों बारणची के हर बर्ग हर तपके का जीवन सर उपर उठाने के लिए सरकार निरंतर प्रयास कर रही है काशी हब देश के उन चुनितना शहरों में शामिल है जहांके घरों में पाइप से कुकिंग गैस पहुँच रही है इसके लिए इलाबाद से बनारस तक पाइप लाइन बिचाई गई है अब तक मनारस में आठ हजार से अधिक गरों करक पाइप वाली गैस का कनेक्शन पहुँच चुका है आने वाले समय में इसको चानिस हजार से ज़्यादा गरों तक पहुँचाने के लिए काम चल रहा है इसके अलाबा उजवला योजना के तहट दिये गए साथ हजार से ज़्यादा गैस कनेक्शनों ने भी बनारस के आसपास गाउँ में महलाओं के जीवन को आसान बनाने का काम किया है साथियों सबका साथ सबका विकास के रास्ते पर चलते हुए कासी एक नए उत्सा के साथ नए जोश के साथ अपना भविश्यत तर कर रहा है हजारों करोड के प्रोजेक्ट पर काम जारी है इनफास्तेक्चर के जिन प्रोजेक्ट पर काम चल रहा है उनमें से अनेक आने वाले कुछ महनों में पुरा होने की स्थिति में है रिंग रोड एड़पोर्ट से कजहरी तक की सड़क राइस रिसर्च इंस्टिटूट दीनापूर गोईठा के सिवर ट्रिट्मेंट प्लान मल्टी मॉडल टर्मिनल विश्वस्तरिय कैंसर हस्पताल जैसे बड़े प्रोजेक्ट पुरे होंगे तो इनसे शहर के विकास को नए आला आयाम मिलेंगे साथियों ये सारी परियोजनाए बारणसी में यहां के नव जवानों को रोजगार के असीम अवसर भी उपलब्द करा रही है मनारस में हो रहे विकास ने यहां के उद्वियों के लिए भी व्यापार के नई संभावनों के वार खोले हैं आईए हम पूरे समर्पन के साथ बनारत में हो रहें परिवर्तन के इस संकल्प को और मजबूत करें नई काशी नए भारत के निर्मान में आगे बढ़कर अपना योगदान दें एक बार फिर आप सभी को नए हुए शुरू हुए तमाम प्रजेक्ट के लिए बढ़ाई देता हूँ आप यूही मुझे अपना स्ले और आजसी बात से प्रेणा देते रहें इसी कामना के साथ और भाईयो भेरो मैं भले आपने भले मुझे प्रजान मंतरी पत का दाईत्व दिया हो लेकिन मैं एक साउसत के नाते भी आपको मेरे काम का हिसाब देने के लिए जिम्मेवार हो और आज मैंने आपको चार साल में एक साउसत के रुप में का काम किया इसकी एक छोटी सी जलग दिखाई है और मैं मानता हूँ जन प्रतिनीदी के नाते आपके सेवक के नाते आप मेरे मालीक है आप मेरे हाई कमांड है और इसलिए पाई पाई का हिसाब देना पल पल का हिसाब देना ये मेरा दाईत्व बनता है और एक साउसत के रुप में आज मुझे खुशी है कि आपके बीच में एक विकास की बातों को आपके सामने प्रस्तूत करने का मुझे सौभागे मिला मैं फिर एक बार आपके स्नेह के लिए आपके आशिरवात के लिए आपके अप्रतीम प्यार के लिए रिदे से बहुत बहुत धन्यवाद व्यक्त करता हूं मेरे साथ बोले भारत माता की भारत माता की भारत माता की बहुत धन्यवाद